नमस्कार साथियों, डॉक्टर उमंखरना उम्योपेथि क्लिनिक में आपका स्वागत है साथियों, आज सुशान सिंग राजपूर जी की मरत्यों के साथ या आत्मत्या के साथ सुसाइट के साथ एक बहुत बड़ा सवाल समाज के सामने खड़ा हो गया है सवाल सामने ये खड़ा हो गया है कि हम अपने जीवन को आखिर किस दिसा में ले जाएं एक व्यक्ति था, एक इंसान था, एक को बहुत छोटे से बिहार के गाउं से उठा, बालीवुड के सीर्स इस्तिती में पहुँचा, जिसको इस बात ने साबित कर दिया कि जब उस गीटे थुई तो हर बालीवुड सेलिब्रिटी आई थी, वो व्यक्ति साड़े चार लाख महीने किराई के मकान में रहता था, जैसा मुझे समचारों से मालूम पड़ा, उस व्यक्ति की एक खुब्सूरत गर्फरिंड भी थी, शायद वो उससे शादी भी करता, उसके पास फिल्में भी थी, उसको इस समाज ने रिकनाईज भी करा था, समाज उसको जानता था, यहां समाज के लिए विशायव समाज किस तरफ जाए, हम लोग के बच्चे एक्जायम देने जाते हैं, हम लोग इस्तिती रखते हैं 99.9 या 100% लाई हुए विक्ति का उसको एक्जायम्पिल देते हैं, तो महतुकान साय बढ़ती जा रही हैं, इन परिस्तितियों में आप क उन्होंने करी, इसने वास्तिम में समाज को आहत करा है, और हमको मैं फिर काऊंगा, विचार करना पड़ेगा कि में तीवन को किर्दिसा पे ले जाएं, अपने पास मेरी समझ से दो विकल्प है, एक विकल्प है कि हम हमारे पास जो कुछ है, जो कुछ हमें मिला है, उसमें सबने उसे में भी सबने में कि सफलता पाना और सफलता सब्सक्राइबसुं। मैं आपके साबने बैठा हुँ मे adapting to the other और अचानक मेरा चैनल यूटूब पर डिलीट हो गया और इसे थिया बदली लेकिन जीवन एक जंग है हमको इसको लड़ते रहना है तो मैं ये वीडियो बनाने का मकसर इस समाज को ये मेसेज देना है कि यहां जो सुसान सिंग राजपूर जी की स्थिति में हुआ मैं उनकी समाज के लिए एक आइडियल एक्जामपिल नहीं होना चाहिए चीजें आएंगी चीजें जाएंगी सासन गिरेंगे सासन आएंगे सरकारे गिरेंगी सरकारे जाएंगी लेकिन आप देखें कोई डिप्रेस नहीं होता यहां पर मैं कांग्रेस की बात कर लों तो दस साल से वो पावर में नहीं है, अब आप बताएए कित्ते लोगों ने उन में से डिप्रेशन करके आत्वध्या कर ली, ऐसा नहीं होता है, तो मैं युवा पीडी से कहना चाहूंगा, कि अपने को डिप्रेशन में ना आने दें, और डिप्रेशन कोई चीज भी नहीं होती, डिप्र लिप्रेशन एक बहाना होता है, आपका लोगों से भागने का, आपका अपनी इस्टिशी से बाढ़ने का, जब आप सुसाइट करते हैं, या कुछ इस तरह का कारे करते हैं, तो आप अपने सुसाइट के साथ, कितने लोगों की जान ले जाते हैं, आपको अंदाजा भी न करना नहीं है मैं डिप्रेशन को बिमारी नहीं मानता हूं डिप्रेशन केवल एक बहाना है कि आप अपनी स्थिती से भागे तो यहां हमको नहीं करना है हमको जंग है हमको लड़ते रहना है और हमको जीवन में आगे बढ़ते रहना है यही जीवन है यही चक्र है मौत तो ज सम औरी नहीं है क्योंकि खाली हें हम लोग आए नहीं हो जो मिला वो भी तो हमारे पास नहीं था, क्योंकि वी मिला सुसान जी कहें, तो मैं जाओँग आए थो उनके पास बड़ी गाड़ी नहीं होगा, आज उनके पास Mercedes थी, जब वो आए होंगे तो साड़े चाल लाख रुपए महीने के मकान में फ्लैट में नहीं रह रहे होंगे, आज वो उसमें रह रहते जैसा समाचारों से पता लगा, जब वो आए होंगे तो उनके पास कोई फिल्म नहीं होगी, और आज जब वो वहां प जब खुए सकता, मानिय मोदी जी ने कविता दोराया ति सफर में धूप तो होगी, चल सको तो चलो, यहां कोई किसी को रास्ता नहीं देता, तुम चल सको तो चलो, तो यहां जो कविता पार्लिमेंट में भारत के कही गई ती, यहां वास्तव में बहुत सही बात है, जो पेष्टाता उस वेक्ति के जुवान की वो कविता ती तो जेश का परदान मंत्री है, हमारी वापीडी को ये बात समझनी पड़ेगी, कि जो मिले उसको रखो, ग्रहन करो, फिर एक कदम आगे बढ़ो, फिर एक कदम आगे बढ़ो, बढ़ते रहो, लेकिन रास्ते में गिराव आएंगे, रास्ते में चोट आएंगे, उन चोटों को भी धेलना पड़ेगा, नो पेन, नो गेन, मोर पेन, मोर गेन, पस यही वो है, मैं सुसान सिंग राजपूज जी के, जो उन्होंने हासिल करा, उसको कहीं से उस गरिमा को कम नहीं कर रहा हूं इस वीडियो में, जो उन्होंने हासिल करा, वो अविस्मनिय था, अविस्मित करने वाला था, और वो हर किसी को नहीं मिलता आज आप से कहा जाए वालीवुड के इस्टार के नाम बताओ तो आप दस से जादा पांस जादा इस्टार के नाम नहीं बता पाएंगे सबसो प्रोड की अवादी में तो कहने का मतलब यह है कि उन्होंने जो हासिल करा वो अदित्विय था लेकिन उसको सफलता को समाल कर रखना भी एक कला है तो हमारी युवापीडी इन बातों को एक्जामपिल ना मान के दर्था से अपने पत पे आगे भड़े यही मेरा निवेदन है और मैं फिर कहूंगा आपने इस बात को खतम करते हुए कि डिप्रेशन एक किवल बहाना है कि आप एक काम का स्क्यूद है कि आप नहीं करना चाहते हैं कोई बिमारी डिप्रेशन नहीं होती हर किसी के आगे समस्या है चाह बेचने के आगे भी समस्या है एक खुंचल तीन महीने लागडाउन आप बताए कितने लोगों ने डिप्रेट सुसाइट करा तीन महीने का लागडान है सतर परसेंट आवादी देश की रोज खाने वाली डेली बेजर से डेली एंडर से कितों ने सुसाइट करा किसी ने नहीं करा किसी ने भी नहीं करा सब संगर्ष कर रहे हैं कोई 13, 13, 14, 100 किलो मीटर पाई दल चलना है लेकिन सब संगर्ष कर रहे हैं तो हमको भी उस संगर्ष का हिस्सा बनना है और जीवन में आगे पढ़ते रहना है हन्यवाद कर रहे हैं प्रयंको निये खड़ानुब्ट मोगा कर दो